नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, काफ़ी बार जब हम रूफ करते हैं या फिर और काफ़ी सारी चीज़ों में, अभी हम अभी गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो फिर आज के तारीख में जितने भी क्लाइंट्स मिलते हैं तो heat insulation के बारे में ज़रूर पूछते हैं तो उसके ऊपर हम क्या कर रहे हैं। तो ये heat insulation के ये सबसे बढ़िया तरीका क्या हो सकता है, हम उसके ऊपर स्टडी किया। हमने एक ऐसी साइट करने जा रहे हैं अभी जो कि मुंबई के पास में ही है, उरण करके है, तो वहाँ पे अभी बना बनाने जा रहे हैं। तो फिर हम हम डायरेक्टली साइट पे चलते हैं और वहाँ पे हमें हमने क्या क्या चीज़ें यूज़ की है और सबसे इफेक्टिव सॉल्यूशन क्या है, तो आज जाके हम डायरेक्टली साइट पे देख लेते हैं।
यहाँ पे पहुँचे साइड पे, आप देख सकते हैं ये जो है वो एक्सप्रेस बोर्ड है या फिर उसको स्टायरोफोम भी बोलते हैं। जनरली उसकी जो लेंथ होती है ये आठ फीट लेंथ में आता है और विड्थ में दो फीट आता है। जिगजैग सिस्टम होती है जिसकी वजह से लगाना आ, सही होता है और एयर पास होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। ये देख सकते हैं आप। नीचे हमने सीमेंट बोर्ड ऑलरेडी लगाया है, उसके ऊपर बिटुमिनस थ्री तीन एम एम का मेम्ब्रेन लगा के उसके ऊपर हम अभी ये जो एक्सप्रेस बोर्ड है वो लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे बिटुमिनस जो मेम्ब्रेन है उसके ऊपर हमने ऑलरेडी एल्यूमिनियम की जो पैटर्न है वर्टिकल, आप ये देख सकते हैं, तो बीच बीच में लगाया है हर चार चार फीट के ऊपर, जो कि इसलिए एल्यूमिनियम पैटर्न लगाया है क्योंकि उसके ऊपर बाद में हॉरिजॉन्टल परलिन आने वाली है और जिसके ऊपर हम टाइल लगाने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी आठ फीट के बोर्ड थे तो उसमें हमने चार चार फीट के ऊपर काट के उसको कुछ इस तरीके से लगाए हैं। वर्टिकल जो राफ्टर लगाए हैं और उसके बीच में ये आप देख सकते हैं ये एक्सप्रेस बोर्ड हमने यहाँ पे लगा दिया है। ये देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे काफ़ी छोटे छोटे रूफ है, ये कुछ हिप रूफ है, कुछ प्लेन रूफ है, ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यह यहाँ पे रूफिंग है। अभी ये काम होने के बाद इसके ऊपर हमने मेम्ब्रेन लगा दिया है। मेम्ब्रेन जो है ऊपर से सिल्वर कलर है जो कि एल्यूमिनियम कोटेड है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि heat insulation का बेहतर तरीके से काम होना है। तो फिर पहले हमने एक्सप्रेस बोर्ड लगा के लिया है। एक्सप्रेस बोर्ड के ऊपर हम ये दूसरा वाला मेम्ब्रेन लगा रहे हैं जिसकी वजह से हीट किसी भी हालत में अंदर तक ट्रांसफ़र होगी ही नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी बढ़िया तरीके से इसका काम करके लिया है, जो कि वन परसेंट पे भी कहाँ पे भी ऐसी जगह नहीं छोड़ी है जहाँ से अंदर हवा जाने के कोई चांसेस रहेंगे। आप एक देख सकते हैं उसके जितने भी जॉइंट्स है वो पूरे सील किए गए हैं। अभी ये दो सिस्टम में ही हंड्रेड परसेंट वाटरप्रूफ भी हो गई, क्योंकि पहले जब बिटुमिन लगा रहे थे तब एक बार वाटरप्रूफिंग पूरा पूरी तरीके से हो गया। अभी सेकंड टाइम ये इसके वजह से वाटरप्रूफिंग हो गया जो कि हम मेम्ब्रेन लगा रहे हैं। ये देख सकते हैं आप।
जितनी भी परलिन लगाई गई है हर तेरह इंच के ऊपर लगाई गई है, क्योंकि उसके ऊपर जो लगने वाली टाइल है वो पर्सपेक्टिव टाइल है, जो कि मिन, एक मिनरल Roof Tile आती है। ये देखिए चारों तरफ से बहुत ही बढ़िया और सरल काम किया है और काफ़ी क्वालिटी है। हर जगह पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ही काम हुआ है यहाँ पे। ये देखिए ये टाइल और जो मेम्ब्रेन है उसके बीच में काफ़ी ज़्यादा गैप मिल रहा है, जिसकी वजह से heat insulation और भी काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। पहले तो सीमेंट बोर्ड और मेम्ब्रेन है, उसके बाद में फिर से काफ़ी बढ़िया गैप हम बोल सकते हैं, जिसमें हम एक्सपीस बोर्ड लगाए हैं, उसके ऊपर अपना मेम्ब्रेन आया और मेम्ब्रेन और टाइल के बीच में भी काफ़ी ज़्यादा गैप है, यहाँ से डबल वाटर प्रूफिंग भी हो रहा है और डबल इंसुलेशन भी हो रहा है। तो एक बहुत बढ़िया तरीके से काम हो रहा है यहाँ पे।
तो फ्रेंड्स, ये वीडियो था heat insulation के बारे में। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर के यहाँ पे heat insulation की ज़रूरत है, आपका एरिया ऐसा है जहाँ पे ज़्यादा गर्मी होती है, तो फिर आप ज़रूर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल से। धन्यवाद फ्रेंड्स।